गुड मॉर्निंग एवरीवन आज का जो हमारा चाप्टर है विटे वो आपका सेकेंड चाप्टर है 11th क्लास का Atomic Structure देखो नाम ही आपको क्लियर कर रहा है कि Atomic Structure Atomic Structure का मतलब क्या है कि आपको यहाँ पर Atom के बारे में पढ़ना है Atom का Structure सेकें आपको जानना है तो हम इस चाप्टर को अच्छे से पढ़एंगे Atomic Structure तो Atomic Structure सकोछाईशे आपका नाम ही क्लियर कर रहा है तो यहाँ पर हमें किस चीज के बारे में पढ़ना है Atom के बारे में पढ़ना है अब अगर मैं Atom के पढ़ना है तो सबसे पहले मेरे दिमाग में एक word आता है बिटे matter क्योंकि कोई भी चीज अगर मैं देख सकती हूँ तो वो matter है, atom नहीं है atom तो एक ऐसी चीज है जिसको मैं देख भी नहीं सकती लेकिन मुझे ये पता है कि कोई भी चीज अगर matter है तो वो किस चीज से मिलके बनी है छोटे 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 पार्टिकल से मिलके बनी है जिसका नाम हमने क्या दिया है atom तो भई ये तो सभी को पता था कि कोई भी बड़ी चीज छोटे छोटे पार्टिकल से मिलके बनी है तो इसका जो नाम है एटम वो दिया किस ने तो वो नाम जो है वो हुमारे डॉल्टन ने दिया था सबसे पहले छोटे छोटे पार्टिकल्स को जिनको डिवाइड हम नहीं कर सकते थे उन पार्टिकल्स को उसने नाम क्या दिया बिटे एटम नाम दिया तो सबसे पहले मैं बात करती हूं बैटे matter की, तो matter की definition आप सभी को पता है, anything which occupy space and have mass is called matter. कोई भी चीज बैटे, जिसके पास दो properties हो, that is, जो space occupy करें और जिसके पास mass हो, उसको हम क्या बोलते हैं, matter बोलते हैं. अब अगर मैं इतना सा हिस्सा आपका मान के चलू, कि ये मेरा matter है, obviously matter है बैटे, क्योंकि इसमें इतना सारा हिस्सा हमारा क्या किया है, occupy किया है, तो space occupy किया है, उपर से इसमें कुछ mass भी है, तो मैं कह सकती हूं कि ये मेरा क्या है, matter है. तो matter एक मेरा discontinuous trauma है, बैटे, discontinuous का मतलब क्या है, बचल, अगर मैं कहूं कि ये सारा एक ही साथ बना हुआ है, नहीं, ऐसा नहीं है, ये क्या है बैटे, छोटे-छोटे particles हैं मिलके बना हुआ है, बहुत ही छोटे, इतने छोटे कि जिनको आख अपनी आखों से देख भी नही इतने छोटे-छोटे particles को मिलके मैं क्या कह रही हूँ, matter बना है, मैं मान रही हूँ कि मेरा छोटा particle ये है, तो ये छोटा सा particle which cannot be seen, which can't be seen by naked eyes, जिसको हम naked eyes से देख भी नहीं सकते, उस छोटे से particle को मैंने क्या नाम दिया, बिटे, atom, क्या नाम दिया, atom, तो question ये उपता है, कि atom को अगर हम देखी नहीं सकते, तो उसको पता कैसे चला हमें, कि atom के अंदर electrons होते हैं, protons होते हैं, neutron होते हैं, ये चीज़े हमें पता कैसे S stands for scanning, T stands for tunneling, M stands for microscope, तो अगर आप scanning, tunneling, microscope का इस्तिमाल करते हैं, STM का इस्तिमाल करते हैं, तो आप atom को असानी से देख सकते हैं, atom को जर्नली आप नेक डाई से, नॉर्मल आई से नहीं देख सकते हैं, atom को देखने के लिए आपको STM का इस्तिमाल करना पड़ेगा, तो ये बात तो clear हो गई है, कि matter किस चीट से मिलके बनता है, जब आपके atoms क्या करते हैं, अपने आपको aggregate करते हैं, मतलब आपने आपको इ सकते हैं, आप atom को महसूस नहीं कर सकते हैं, बट आप matter को देख भी सकते हैं, उसे महसूस भी कर सकते हैं, और matter बना किस चीज का होता है, बिटे, atoms के aggregation से आपका matter बनता है, तो ये तो अभी हमें ये पता चल गया कि आपका atom बनता कैसे है, है ना, अब atom में होता क्या-क्या ह इसीज के बारे में भी study कर लेते हैं भी तो सबसे पहले जो word atom यूज किया था बिटे वो आपके work scientist ने यूज किया था जिसको उन बोलते हैं Dalton तो उसने सबसे पहले दिया था बिटे Dalton Atomic Theory दिको ऐसा कुछ नहीं है कि Dalton से पहले लोगों को ये नहीं पता था कि मैटर छोटे छोटे पार्टिकल से मिलके बनता है Dalton से पहले भी लोगों को पता था कि मैटर छोटे छोटे पार्टिकल से ही मिलके बनता है लेकिन Dalton वो first scientist है जिन्होंने पहली बार ये बताया कि वो छोटे-छोटे particles actually में atom कहलाएंगे तो उसने सबसे पहले ये बताया था बटे कि छोटे-छोटे particles जो है वो atom कहलाते हैं तो first उसने बोला matter is made up of made up of small particles that take part in any chemical reaction जो matter है बिटे वो छोटे-छोटे particles से मिलके बना होता है और वो छोटे-छोटे particles ही किसी reaction में हिस्सा लेते हैं इस बात ता नतलब क्या है अगर मैं बोल दू बिटे कि मेरे पास ही एक H2 है प्नस एक C2 है तो आपको पता है वो HCL बना है ना तो इसका मतलब यह बिलकुल भी नहीं है कि hydrogen molecule और chlorine molecule ने react किया है actually में hydrogen और chlorine ने react ना करके hydrogen atom ने chlorine atom के साथ react किया है तो जब कभी भी reaction टेक्स पेस होती है बिटे तो वो atoms के बीच में होती है molecules के बीच में नहीं होती तो हम बात करें सेकिंड पॉइंट की सेकिंड पॉइंट में हम बात करेंगे बिटे atoms cannot be divided अब अगर इस बात को हम study करना चाहें तो आप भी अच्छे से जानते हैं कि atoms को further divide किया जा सकता है into electrons, protons and neutrons में तो atoms को आप आगे चलके three parts में divide कर सकते हैं into electrons, protons and neutrons तो ये बात भी इसकी गलत साबित हो गई कि atoms cannot be divided उसके बाद अगर मैं बात करूँ बिटे atoms of an element atoms of an element are identical in nature are identical in nature देखा नहीं तो ये postulate भी डॉल्टन का गलत साबित हो गया था जैसे अगर मैं एक ही element के atoms लेती हूँ तो hydrogen, जिसे आप protein बोलते हैं बिटे ठीक है deuterium और tratium तीनों आपके hydrogen element के ही है atoms लेकिन तीनों identical नहीं है तो अगर हम बात करते हैं बिटे isotops के बारे में तो क्योंकि उस time पर बच्चा isotops के discovery नहीं हुई थी इसी लिए उस time पर हम यह बोल सकते थे कि atoms जो है identical होते हैं अगर एक ही element के atoms हम ले तो identical होते हैं बट ऐसा नहीं है बहुत से isotops जिनके element की अगर मैं बात करो तो उनके atoms अलग-अलग भी हो सकते हैं लाइक मैं chlorine की बात करूँ बटे जी तो chlorine आपको पता है 35 and 37 दो तरह की chlorine फ्रेजेंट होती है तो दोनों बिल्कुल identical नहीं है दोनों के molar mass में आपको difference नजर आ रहा है तो यही बात उसने third point बोली कि atoms है जो वो identical नहीं है ठीक है? identical है उन्होंने ये बोला लेकिन ये बात आपकी गलत सावित हो गई उसके बाद अगर मैं बात करूँ उन्होंने second postulate में आपको ये बोला कि atom cannot be divided पट आज आपको ये पता है कि atom को हम divide कर सकते हैं atoms को हम तीन पार्ट में divided कर सकते हैं बैटे electrons, protons and neutrons तो आप n के उपर 0 लिख भीज़ेगे खोई charge नहीं होता है यहाँ ठीक है? तो अगर मैं electron, protons और neutrons की बात करूँ बैटे तो इन तीनों को combinedly हम भोलते हैं बैचा, subatomic particles क्या भोलते हैं बैटे? subatomic particles तो मैं इनके बारे में बताइए अब इनके बारे में भी हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं थोड़ा थोड़ा सा पढ़ेंगे बैटे इनके बारे में बहुत जादा डिटेल तो हम इनको आगे अभी डिस्कवर करेंगे तब पढ़ेंगे थोड़ा थोड़ा सा सबसे पहले अगर मैं चार्ज की बार करूँ तो इसके उपर आपको दिखरा है नेगेटिव चार्ज है तो इलेक्रोन पर आपका कौन सा चार्ज होता है बिटे नेगेटिव चार्ज होता है प्रोटोन पर आपका कौन सा चार्ज होता है बिटे 10 की पावर माइनस 19 कॉलम रिपीट कर रहे हैं क्या होती है माइनस 1.6 इन्टो 10 की पावर माइनस 19 कॉलम तो this is your charge of electron अब बेटे जी charge of proton की अगर मैं बात करूँ कि charge of proton क्या है तो charge of proton के बारे में अगर बात करें तो वो भी आपका सेम होता है that is 1.6 इन्टो 10 की पावर माइनस 19 कॉलम तो मैं मगर दोनों सेम होते हैं तो फरत क्या है फरत सिर्फ आगे सिखने चाथा है सिर्फ साइन का that is आगे positive negative तो 1.6 इन्टो 10 की पावर माइनस 19 कॉलम होता है electron के ओपर charge होगा माइनस 1.6 इन्टो 10 की पावर माइनस 19 कॉलम और proton पर charge होगा बिटे प्लस 1.6 इन्टो 10 की पावर माइनस 19 कॉलम तो प्लस माइनस का ही छोटा सा difference है बिटे उसके अलावा कोई difference नहीं है उसके बाद बात करते हैं बिटे जी mass में mass of an electron होता है 9.1 इन्टो 10 की पावर माइनस 31 किलोग्राम 9.1 इन्टो 10 की पावर माइनस 31 किलोग्राम जबकि proton का mass कितना होता है बिटे proton का होता है 1.67 इन्टो 10 की पावर माइनस 27 किलोग्राम तो इस पर कितना charge होगा बिटे जी इस पर charge होता है 0 अभी आपको बताया कोई चार्ज नहीं होता तो क्या मास भी नहीं होता बिल्कुल न्यूट्रोन में मास होता है बटे न्यूट्रोन का मास होता है 1.67 इंटू 10 की पावर माइनस 27 किलोगराम आप कहेंगे कि मैं में तो तो eur Neutron, दोनों का मास बराबर हो गया? बिल्कुल बराबर नहीं होता है. आप याद रखे हैं यहां पर होता है 1.673 in to 10 की पावर माइनस 27 kg यहां होता है 1.675 in to 10 की पावर माइनस 27 kg तो आपको दिख रहा है कि मास ओफ नूट्रोन थोड़ा सा जादा होता है थोड़ा सा बिल्कुल थोड़ा सा जादा होता है मैटे किससे? मास ओफ प्रोटॉन से लेकिन अगर मैं बात करूँ बिटे इलेक्ट्रॉन की तो यहाँ पावर देखे 27, 27 चल रही है लेकिन यहाँ कितनी चल रही है बिटे? minus 31 तो इलेक्ट्रॉन का मास क्या होता है? बहुत ही जादा कम होता है किससे मास ओफ प्रोटॉन और नियोट्रॉन से इसलिए हम नॉर्बल कैल्कुलेशन में इसको क्या करके चलते है बिटे? निकलेक्ट करते चलते है नॉर्बल कैल्कुलेशन के अंदर mass of electron को neglect किया जाता है जबकि mass of neutron और proton को लग भग क्या लिया जाता है विटे थोड़ा सा same लिया जाता है क्योंकि approximately same ही है देखो बहुत थोड़ा सा फ़र्ट है बढ़ है तो सबसे ज़ाधा heavier अगर मैं बात करती हूँ कौन सा होता है neutrons ठीक है और सबसे ज़ाधा हलका कौन सा होता है आपका electron होता है तो अभी हमने सिर्फ इतना पढ़ा है कि atoms को आगे तीन parts में divide किया जा सकता है that is electrons, protons and neutrons और इनी electron, protons और neutrons को हमने एक नाम क्या दिया है बेटे जी subatomic particles अब हमने subatomic particles के ओपर charge पढ़ा कि electron के ओपर charge होता है negative, protons पर होता है बेटे positive जबकि neutron पर कोई charge नगी होता इसी तरह से charge की अगर मैं value बोलूं तो electron पर होगा 1.6 into 10 की power 19 negative का और proton पर होगा 1.6 into 10 की power 19 positive 1 और neutron पर कितना होता है बेचा 0 अगर मैं mask की बात करूं तो सबसे ज़्यादा मास की समें होता है आपके neutron में that is 1.675 into 10 की power minus 27 kg protons पर होता है बेटे 1.673 into 10 की power minus 27 kg और electrons पर होता है बेटे 9.1 into 10 की power minus 31 kg इसके बाद अगर मैं बात करती हूं बेटे जी सब atomic particles की discovery ये हुई कैसे तो सबसे पहले we are talking about the cathode rays discovery आप लोगों ने 10 ग्लास में एक experiment पढ़ा था रहते discharge tube experiment तो वही discharge tube experiment ही हम आज यहाँ पर पढ़ने वाले हैं किके discharge tube experiment में ही हम detail study करेंगे about the cathode rays तो अगर मैं बात करूं बेटे सबसे पहले discovery of electrons की तो discovery of electrons के लिए आपको cathode rays पढ़ना जरूँ है बेटे जी कि cathode rays होता क्या है तो क्या मैं cathode rays electron है नहीं cathode rays एक अलग scientist ने नाम दिया था बेटे लेकिन बाद में हमें पता चला कि cathode rays is a combination of electrons तो होता क्या है जरा ध्यान से देखिए हमने क्या लिए है यहां पर एक discharge tube लिए है ठीक है पुड़ी छोटी बना लेते हैं बेटे points ने की ज़गा है जाएगी हमने यहां पर एक discharge tube लिए है इस तरह से ठीक है यहां पर आपको पता है अनोर्ड लगाया है बेटे हमने अजय का पता है आपको फोजिटीक चार्ट से जुड़ा होगा और कैथोड आपका नेग्रिटीक चार्ट से जुड़ा होगा यहाँ पर जो मैंने बैटरी लिया है वो हाई वोल्टेजर आजे यहाँ पर मैंने थोड़ी सी गैस भर रखिया तो यहाँ पर गैस है बैटे आट लो प्रेशर यहाँ पर यहाँ पर जिंक सलफाइड की डेयर लगावी पैटे क्योंकि अगर इलेक्ट्रों प्रोटों या न्यूट्रों कुछ भी निकलता है तो आपको ऐसे नज़त होड़ी ना आएगा तो यहाँ पर उन्होंने जैडनेस की गो लगा दी यह फोस्फोरेसेंस होती है बिटे जब इससे कोई चीज चकराएगी इलेक्ट्रों प्रोटों लग चार्ज पार्टिकल कोई टकराएगा तो इसमें चमक पैदा हो जाएगी उस चमक को देखकर हमें पता लगेगा कि इस तरफ कुछ ना कुछ आ रहा है तो हुआ क्या बिटे उन्होंने यहाँ से हाई करना चार्ट कर दिया अब हुआ क्या आपकी जैसे मैं बान दी हूं कि मैंने हाइड्रोजन यां फिलकर किया तो यहां पर हाईड्रोजन है तो बेटे लोग प्रेशर पर आटम्स दूर-दूर होंगे इस तरह से ईसे तरह से हाइड्रोजन इस तरह बना दी कि अब आप यहां से जो फास्ट मौईंग इलेक्ट्राओन बगया बयाई बोल्कें तो फ्रस्ट मौईंग convenience, बएक्ट इस दो दर थे और शी उलागन के हाईज Rs 2, इस तरह से इसी तरह से यह फिर अगले atom से टकराएगा इसको भाहर निकाल देगा तो क्या हो रहा है यहां पर जैसे यहां से electrons निकले high voltage आपने apply की जैसे यहां से electron निकले वो atom से टकराते जा रहे हैं और due to collision जो outermost shell में electron है वो बाहर निकलता जा रहा है तो एक तरह से gas क्या हो रही है विटे gas ionize हो रही है तो कोई भी अगर gas है मैं hydrogen ही ले लेती हूं कोई भी अगर gas है तो वो H positive plus electron में convert हो रही है या मैं कोई भी gas ले रही हूं मैं कर्यों oxygen है तो कनवर्ट हो जाएगी O positive plus electron में या अगर मैं क्या रही हूं नाइट्रोजन डाली है मैंने तो convert हो जाएगी N positive plus electron में तो हो क्या रहा है यहां तक समझने की जरूत है बहुत जरूरी कि जैसे यहां से आपने cathode rays पर जैसे हाई voltage अपला ही किया तो इस तरफ से electron ट्रेवल करते हुए आपके atom से टकराए और as a result collisions की वजए से electronic collisions की वजए से आपके electron जो atom में थे वो बहार निकल के तो गैस आपकी आयोनाइज हो गई अब यह जो बहार निकले हुए आपको पता है कौन सा चार्ज है ने गे डाइब को पॉजीव आफको पॉजव लिया है और कि था और हूद को तरफ से निकली थी, इसलिए इन rays को हमने नाम क्या दे दिया, cathode rays, अब ये experiment किया किसे नहीं था ये experiment सबसे पहले faraday नहीं किया, faraday ने electron को discover नहीं किया था, faraday ने सिरफ ये बताया था, कि जब हम discharge tube experiment के अंदर gas को fill करते हैं, तो उसके अंदर gas क्या हो जाती है, बैटे, ionize हो जाती है, और जब आपकी gas ionize होती है, तो cathode की तरफ से beam निकलती है, rays निकलती है, और उन rays का नाम उसने क्या दे दिया, बैटे, cathode rays दे दिया, बाद में आपके scientist आए, जॉन सन, ठीक है, यह जो rays है, that is just a beam of electron, यह सिरफ electrons की beam है, और कुछ नहीं है, तो यह बात आपकी discovery of electron leads to, जे जे थॉंसन, जबकि cathode rays के लिए हम किसको credit देते हैं, फैरडे को, उसके आपके लूइस प्लककर भी आपके scientist आए थे बिटे, जिन्होंने यह शो किया था, कि अगर gas को discharge tube experiment में भर दिया जाए, low pressure पे, और high voltage पे, तो gas ionize हो जाती है, और अगर कोई चीज़ ionize हो जाएगी, तो वो electricity को conduct करेगी, जर्णरली अगर हम देखे कि हम कमरे में बैठे हैं और यहाँ पर कहीं spark हो जाए बिटे, तो spark होने की बज़े से ऐसा कुछ नहीं है कि हम कमरे में बैठे हैं और हमें current लग जाएगा, that means हमारी जो gas present है surrounding में, वो conduction का काम नहीं करती, लेकिन अगर उसी gas को मैं low pressure पे कर दूँ, तो मेरी gas क्या हो सकती है बैठे, आयोनाइज हो सकती है, और आयोनाइज हुई हुई गैस, conduction का काम बिलकुल करती है, ठीक है, तो this is, कि conduction भी किसने proof की, Lewis Plucker ने, ठीक है, cathode rays के बारे म किसने बताया, J.J. Thomson ने, तो तीन चीजे, एक ही experiment से सामने आई, जैसे protons पे discovery भी इसे experiment होई थी, लेकिन हो बहुत सालों बात हुई थी, तो यहां पर हमने अब तक ये पढ़ा, कि जैसे ही मैंने high voltage apply किया, तो high voltage apply करते ही, मेरे electrons की बीमिदर से travel हुई, जिनों ने, जो gas अं प्रेजर प्रेजेंट थी, उसके atoms के outermost shell में जो electrons है, हमको hit करना start किया, collision करना start किया, as a result, outermost shell के electrons क्या होंगे बाहर निकल गए, तो आपके इसके अंदर ionized gas भर गई, जो भी आपने भरी हो, कोई फरक नहीं पड़ता, hydrogen भरी है, तो H positive plus electron आ जाएंगे, oxygen भरी है, तो positive plus electron जाएंगे, nitrogen पड़ी है, तो H positive plus electron आ जाएंगे, तो कोई भी gas आपने भरी हो, यहाँ पर electrons इकठे हो गए बिटे, और क्यूंकि fast moving, अगर एक पत्थर आप बहुत तेजी से फैकोगे ना, तो पत्थर ना लगते बीम लगेगा, जैसे एक ray जा रही है, ऐसे लगेगा, इसी पत्थी है, उन्होंने इस ray को नाम क्या दे दिया, वेटे, cathode rays नाम दे दिया, ठीक है, तो this is all about your cathode rays की discovery, अब अगर cathode rays की properties के बारे में बात करें, तो ठीक है, properties के बारे में बात करते हुए, हमें दो चार बाते हैं, हम ध्यान में देंगे, कि cathode rays की properties में हमें क्या-क्या आप यहां तक फापी कर लीजे तो अगर हम इसकी properties के बारे में बात करें बिटे, तो सबसे पहली चीज़ की जो rays निकले थी, वो invisible थी, तो properties में सबसे पहली properties आ जाए थी बिटे, invisible rays coming from cathode to anode is called cathode rays, तो invisible rays थी पिटे, हमें दीखी कैसे, तो आपको याद होगा कि मैंने स्टार्टिंग में यहां पे phosphorescence zinc sulfide लगाए था पिटे, तो जैसे ही आपकी rays पे टकराएगी, तभी आपका क्या हो जाएगा पिटे जी, चमक पैदा हो जाएगी और उस चमक को देखकर आप कह सकते हो कि यहां पर क्या है, आपकी कोई ना कोई चार्ज पार्टिकल टकराया है, अब वो चार्ज पार्टिकल पोजिटिव की तरफ आया है, तो that is उस चार्ज पार्टिकल में कौन से हमते, नेगिटिक चार्ज है, तो second point यहीं ले लेंगे, it must contain, नेगिटिक चार्ज पेटे, अभी तो positive की तरफ अट्रेक्ट हो रहा है, नेगिटिक चार्ज, that is, it is made up of electrons, तो second point हमारा सेम आगे बचा, कि cathode rays travel का कर रही है, नोड की तरफ ट्रेवल कर रही है, positive की तरफ ट्रेवल कर रही है, इसका मतलब यह इन में खुद में क्या है विटे, नेगिटिक चार्ज है, और नेगिटिक चार्ज का मतलब यह किस चीज की बनी हुई है, इलेक्ट्रॉन की बनी हुई है, यह इलेक्ट्रॉन की बनी हुई है, यह बात आपके तॉंसल ने बताई थी, इसका लूइस प्लकर या फैरडे से कोई लेना देना नहीं था, ठीक है, थर्ड पॉइंट की अगर मैं बात करूँ, इड़ नोट डिपेंड ऑन दा नेचर ओपे ग्यास, यह अगर मोश्च पॉइंट ऑन दा नेचर ओफे ग्यास, इसी भी ग्यास के नेचर पे डिपेंड नहीं करती, क्यों नहीं करती, बेटे बही चेम चीज, हाई रोजन अगर कनवर्ट होगा एच पोसिटिवर एलेक्ट्रॉन में, ऑक्सीजन कनवर्ट होगा, वो पोसिटिवर अगर रेज़ जेए, वो सिर्फ एलेक्ट्रॉन से मिलके बनी है, तो इलेक्ट्रॉन चाहे हाई अगर नाइट्रोजन का हो, चाहे अगर नाइट्रोजन का, उसे कोई फरक नहीं पड़ता, तो इसी रीजन की वज़ए से हम क्या सकते हैं, कि जो इसका जो नेचर है, इस ने इसके पास जो है पार्टिकल्स वाली सारी प्रॉपर्टीज होएंगी तो अगर मैं बात करूं तो जैसे मैंने यहां पर एक छोटा सा पैडल लगा दिया इस तरह से अब पैडल देखो वो मतलब क्या मोलते हैं उसे जो हल्का सा पंखा सा होता है उसकी बात करे हों मैं कोई साइकल का पैडल लगा देना हमोई से सू को निलता और पैडल को कर सकती है तो इसकी 4th property हम कह सकते है, it has mechanical nature बिटे, कौम सा nature है इसके पास, mechanical nature है, so that means that can move paddle, ठीक है उलिफ दिजेगा आप, तो इसका मतलब mechanical nature है यो उसी लिगे ये paddle को move कर सकती है, ठीक है, उसके बाद अगर मैं 5th point की इसकी बाद कहूं बिटे, तो बच्चा आपको दिख रहा है कि ये electron की बनी है, मतलब इसके उपर charge है, charge है तो बिटे, it deflect by, it deflect by electric field and magnetic field, तो it deflect by electric field as well as magnetic field, electric field और magnetic field से deflect होगी, तो समझने वाली बात है बिटे, इनके उपर charge क्या है, negative charge है, तो अगर आप इसको electric field में apply कर देते हैं, तो positive की तरग ये जुकी चली जाएगी, तो उसी reason की बिज़े से इसने बुलाई, deflect by magnetic field और electric field, अगर मैं बीच में या पतला सा बिटे, aluminium foil लगा दू, तो ये बहुत speed से आ रही है, fast moving speed मतलब electron है, तो ये बिटे, जैसे ही, और mass भी ह electron में है ना आपने पढ़ा भी, तो mass भी है बिटे, उपड़ से speed भी है, छोटा सा पत्थर अगर आप फेग दो, बहुत speed से, तो उसमें mass भी है, speed भी है, तो आपका रास्ते में कागज बागज कुछ होगा, तो उसको फाड़ता हूँ, चीरता हूँ और निकल जाएगा, इ उसको यह सामी से penetrate कर सकती है, उसके बाद इसका एक बहुत ही important point अप पढ़ रहे है, that is charge by mass ratio, अगर मैं charge by mass ratio की बाद कर रहे हूँ बटे, that is the main point, जिसका charge by mass ratio same रहता है, what is the charge by mass ratio, बटे जो बोल रहे हूँ नहीं दिखना है बस, charge by mass ratio, 6.7th point, charge की बाद कर रहे हैं बटे, charge by mass mass of electron और उपर बटे, charge of electron, जिस भी चीज़ का बन है वही तो ले न, तो charge of electron fix रहे है, 1.6 into 10 की पावर माइनस 19 कॉलम, अपों, mass of electron आपका fix है बटे कितना, 9.1 into 10 की पावर माइनस 31 किलो ग्रम, ठीक है, तो बच्चा fix है न, दोनों चीज़े, दोनों चीज़े बदल तो नहीं अगर मैंने oxygen का gas यूज किया है, तो oxygen के gas पी नहीं बदल रही, अगर मैंने nitrogen का gas यूज किया है, तो उस पे भी same आएगा, क्योंकि charge of electron same है, mass of electron same है, तो आप कोई भी gas इस्तवाल कर लीजे, इसके e by m, charge by mass ratio को हम बोलते हैं, e by m, तो इसके e by m का ratio क्या रहेगा, विल्कुल same रहेगा, वो change नहीं होता है, तो e by m ratio से solve कर लीजेगा, e by m ratio आपकी इसकी क्या रहेगी, same रहेगी, चाहिए आप कोई भी gas इसमें फिल कर लीजे, तो आज हमने discovery of cathode rays पढ़ी है, और electrons के बारे में पढ़ा है, कि cathode rays के discovery में ही electrons के बारे में पदा चला था, बट आप यह नह गैस फिल करके, गैस आइनाइस हो सकती है, low pressure में electricity conduct कर सकती है, इसके बारे में Lewis Plucker ने बताया था, और अगर मैं बात करूं, electrons के बारे में तो इसके बारे में J.J. Thompson ने बताया था, ठीक है, तो this is all about your cathode rays discovery and discovery of electrons, कल के lecture में we will do the protons discovery and the discovery of neutrons, तो stay tuned, ठीक है, बाकी चैनल को subscribe कर ल देने हैं, तो मैं continue updates डालती रहोंगी, और कोई भी अगर आपको doubt है, तो आप abouts में से information निकालते, you can message me, whatsapp कर सकते हैं मुझे, या फिर आप comment box में comment करके कोई भी कोशन पूच सकते हैं, ओके गाइस,